फिजीकल, मेडिकल, एवरिटिंग, जो भी खर्चा होगा, उसको अकेडमी बियर करेगी, यह सिर्फ आपको नाममात्री ले लिया जा रहा है, तो एक तरीके से आपकी जो पूरी जीडी है, यह फ्री होगी, कम्पलीट, सुनिए, पांस तारीक से स्टार्ट कर रहे हैं, यह क इपलिकेशन पर कराया जाएगा, लेकिन होगा ओनलाइन, यह नहीं कि सर, ओफलाइन नहीं करा रहे हैं, तो ओनलाइन का भी ऑप्शन रहेगा, ओनलाइन फीस, ओनलाइन फीस कुछ नहीं है, फ्री है, अब कोश्चन आता है सर, होस्टल वाला, देखो भाई, यह कोश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे होस्टल आपको उसी कोचिंग के नहीं मिलेंगे, अधर होस्टल भी आसपास में होते हैं, तो वो सारे होस्टल भी आपके लिए अवेलेबल होंगे, प्लस कोई बचा रूम लेके रहना चाहता है, वो भी रूम लेके है सकता है, ठीक है, बहुत दूर तो नहीं होते हैं, वो 500 मीटर की संथिंग इतने की रेंज में, अकैडमी से इतनी ही रेंज में रहते हैं, अधर होस्टल का जो खर्चा होगा, मैं आपको बता दूँ, जो होस्टल का प्राइस है, तो होस्टल का चार्ज जो है, एक महीने का, अल्मोस कितना, बेटा 6-7,000 रुपे के आसपास रहता है, और वो कहीं भी किसी भी दुनिया में आप कहीं भी चले जाते हो, तो वो सब जगा इतना ही रहता है, और कब आएगा, रिजल्ट आपका 10 तारीक से पहले पहले आजाएगा, 10 तारीक तक आजाएगा, जहां तक यहां तो इतना, लगबग कट आफ कितना जाएगा, देखो भाई, अब मैं आपको अपने आंकडे के अनुसार बता रहा हूँ, मेरे ख्याल से Y ग्रूप की बात करें, तो वही आंकडा रहता है 30 के इर्दगर्द घुमेगा, से आप इसको ऐसे रखके चलो 30 से 35, ठीक है भाई, तो X ग्रू से 40 के राउंड लगा लो